तो जैसा कि मैंने आप सभी को बताया था कि शाम को आठ से नौ बजे के बीच में BPSC T R E two point O school आवंटन और साथ ही विद्यालय पदस्थापन पत्र से रिलेटेड जो मेरे पास विभागीय अपडेट आएगी, मैं आप सभी को अपडेट करूँगा। तो ऐसे में शिक्षा विभाग का ऑफिशियल ग्रुप में जो अपडेट आया है, आइए मैं आप सभी को वही अपडेट करने वाला हूँ। और थोड़ा सा लेट से वीडियो लाने के लिए आप सभी से माफ़ी मांगना चाहूँगा। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें और साथ ही चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में बेल आइकन को दबा के रखें, जिससे कि आपको हर एक नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। तो फाइनली दोस्तों, मैंने आपको पहले ही बताया था कि जो मेरे पास आठ से नौ बजे के बीच में मैंने देखिए पिछले video B P S C T R E two point O joining से रिलेटेड बताया था, क्योंकि बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं, बहुत सारे ऐसे गर्ल्स हो चाहे बॉयज़ हो, जो बीआरसी में अभी तक एक महीनों से लटके हुए हैं और दर दर भटक रहे हैं। ना ही तो उनको छुट्टी मिल रहा है और ना ही उन उनको फाइनली स्कूल आवंटन लिस्ट दिया जा रहा है या विद्यालय पदस्थापन पत्र दे के ज्वाइन करवाया जा रहा है। तो ऐसे में उनके जो दर्द भरी बार बार कमेंट आ रहा था उसको मैंने ग्रुप में शेयर किया और उससे रिलेटेड कुछ अधिकारी हैं जिनका रिप्लाई है, आइए मैं वही आपको इस वीडियो के माध्यम से शेयर करने वाला हूँ। और साथ ही देखिए, मैंने आपको पहले भी बताया था कि अगर कल तक नहीं आता है स्कूल आवंटन लिस्ट तो हम लोग ट्विटर कैंपेन करेंगे और साथ ही उससे भी नहीं होगा तो इस रिलेटेड कुछ ना कुछ आगे का प्रोसेस हम लोग ज़रूर करेंगे और आगे का एक्शन ज़रूर लेंगे। तो ऐसे में देखिए, अभी जो मैंने आप सभी का कमेंट रखा और साथ ही मैंने आप उनके द्वारा क्लियरली जो इससे पूछा, तो देखिए उनके द्वारा जताया जा रहा है कि कल शाम तक स्कूल आवंटन से रिलेटेड लिस्ट आने की संभावनाएँ हैं। और देखिए मैं सौ परसेंट श्योर नहीं बोल रहा हूँ, आप लोग अभी भी ध्यान में रखिएगा, क्योंकि कई बार ऐसे बच्चे होते हैं जो कन्फर्म ही समझ लेते हैं। तो मैं देखिए आपको खुद बताना चाहूँगा कि मैं खुद विभाग नहीं हूँ, मैं उनका एक छोटा सा अंग हूँ जो कि आप सभी के बीच अपडेट करता रहता हूँ। तो ऐसे में देखिए उनके द्वारा पॉजिटिव रिस्पॉन्स आए हैं जो कि मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से शेयर कर रहा हूँ। और उनके द्वारा यही बताया गया कि कल इससे रिलेटेड शाम से हो सकता है डिस्ट्रिक्ट वाइज आपके लिस्ट आना प्रारंभ हो जाएंगे। तो कुछ ऐसे डिस्ट्रिक्ट हैं जिनका मैं अभी नाम नहीं ले सकता उनके द्वारा, क्योंकि बताया नहीं गया, लेकिन ये बताया गया कि कुछ डिस्ट्रिक्टों के कल आने की संभावनाएं हैं। सिर्फ इतना मैसेज था, तो मैं आप सभी के बीच अपडेट करना चाहूँगा। और साथ ही विद्यालय पदस्थापन की बात करें तो विद्यालय पदस्थापन में उनके द्वारा बताया गया कि अभी टाइम लगेगा। तो देखिए इसका क्या मतलब है, ऑफिशियल नोटिस में लिखा था कि इकतीस एक दो हज़ार चौबीस तक सारे कुछ काम करवा लिया जाएंगे, लेकिन शिक्षा विभाग का जो मैसेज है उसमें बताया गया कि विद्यालय पदस्थापन में अभी टाइम लगेंगे। तो मैंने यहाँ तक मेंशन किया कि इकतीस एक दो हज़ार चौबीस ऑफिशियल नोटिस में दिया गया, तो उसके बाद उनका रिप्लाई नहीं आया। इस पर भी अगर रिप्लाई आएगा तो मैं आप सभी को ज़रूर अपडेट करूँगा। तो दोस्तों ये तो इंपॉर्टेंट है ही, और साथ ही Supplementary के बारे में अगर बात करूँ इस वीडियो के माध्यम से तो कल आपके Supplementary का भी result आने की संभावनाएं जताई जा रही है और उसमें एक अच्छे अमाउंट में आने की संभावनाएं हैं। अब जो चौदह हज़ार को लेकर था कि उसका Supplementary result आएगा या नहीं, तो मैंने आपको पिछले वीडियो में एक पेपर कटिंग दिखाया था जिसमें बताया जा रहा था कि बीजेपी के ही सुशील मोदी के द्वारा बताया गया था कि चालीस हज़ार Supplementary आना चाहिए। तो अब देखिए बीजेपी की सरकार भी बन चुकी है, क्या आप चालीस हज़ार Supplementary result आ सकते हैं? तो ये मेरा क्वेश्चन उनसे है। और चलिए फाइनली हम लोग कल का वेट करते हैं। और कल देखिए जिस भी डिस्ट्रिक्ट से आप लोग हैं, देखिए मैं क्लियरली आपको मेंशन नहीं करना चाहूँगा कि आपके ही डिस्ट्रिक्ट के आएँगे, क्योंकि जिस भी डिस्ट्रिक्ट है, किसी भी अगर एक डिस्ट्रिक्ट का स्कूल आवंटन लिस्ट आ गया तो धीरे धीरे करके हो सकता है दो दिन टाइम लगे, लेकिन आपके हर एक डिस्ट्रिक्ट का आना प्रारंभ हो जाएँगे। तो फिलहाल ये सारे अपडेट्स थे और मैं देखिए अभी भी बताना चाहूँगा कि स्कूल आवंटन 10 तक आपको किसी भी हाल में करवाया जाएगा। 10 फरवरी तक आप लोग श्योर रहिए कि आप लोग स्कूल भी ज्वाइन कर लेंगे, पदस्थापन पत्र भी आपको मिल जाएगा। लेकिन जो बीच में जो इकतीस एक दो हज़ार चौबीस का जो नोटिस आ गया दोस्तों, ये मुझे बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज कर दिया, क्योंकि ये देखिए ऑफिशियल ए सी एस के के पाठक का नोटिस है, तो मुझे लगा कि कहीं ना कहीं इस पर एक्शन जताई जा रही होगी और शिक्षा विभाग फिर से इसे एक्शन में आ चुके हैं कि हो सकता है दो दिनों में देखिए इनके लिए कोई बड़ी बात नहीं है, इनको करवाना। जब आप लोग देखे होंगे इतना जल्दी जब result आ सकता है, इतना जल्दी काउंसलिंग हो सकता है जिसमें बहुत ज़्यादा फर्जीवाड़े के कैंडिडेट अंदर घुस सकते हैं, तो फिर ये result देने में भी उतना ज़्यादा टाइम क्यों। तो स्कूल आवंटन यहाँ पे तो सेलेक्टेड ही कैंडिडेट हैं, इनको तो बहुत जल्द ही ज्वाइन करवाना चाहिए था। उसके बाद जो आपके री वेरिफिकेशन, थंब वेरिफिकेशन जो भी करवाना है आप लोग करवा सकते हैं। तो ये सारे अपडेट्स थे और फिलहाल मैं कल तो कल मैं फिर से आप सभी के बीच मिलूँगा और साथ ही आशा करते हैं कि कल आपके स्कूल आवंटन लिस्ट आ जाए, ताकि जितने भी परेशान बच्चे हैं, बहुत सारे ऐसे बच्चे परेशान हैं जिनका मैं कमेंट हर एक का पढ़ रहा था, तो पढ़ने के बाद ही ये वीडियो लाया हूँ। और जो आप लोग B P B R C में ही कई सारे ऐसे बच्चे हैं जिनका अभी तक डाइट भी नहीं दिया गया, चलिए कम से कम डाइट भी रहता तो रहना खाना सारा व्यवस्था वहाँ पे हो जाता, लेकिन उनको अभी तक डाइट भी नहीं दिया गया और साथ ही छुट्टी भी उनका नहीं मिल रहा है। और कहीं ना कहीं बीआरसी से आप लोग छुट्टी लेने का प्रयत्न भी नहीं कीजिएगा, क्योंकि जब अगर उसमें धरा गए तो आपको उसी टाइम जो आपके आवंटित होने वाले हैं उसको रद्द कर दिया जाएगा। तो यहाँ तक, यहाँ पे एक और मामला बन रहा है, कई ऐसे बच्चे होंगे जो वहाँ से भी छुट्टी लेते होंगे। देखिए जहाँ से आप लोग छुट्टी ले रहे हैं उनका कोई वैल्यू नहीं है, उनको वहाँ से बीआरसी से आप लोग ईजिली छुट्टी ले सकते हैं। लेकिन जब ऊपर से चेक करने आएंगे अधिकारी, जो आपको वहाँ पे बीआरसी में जो आपको सौंपते हैं काम, वो ज़्यादा बड़े पोस्ट पे नहीं होते हैं, वो सिंपल सा बीआरपी होते हैं। तो इसलिए उनके बातों पे मत रहे और छुट्टी आप लोग कम ही लीजिएगा, क्योंकि एक दो दिनों की बात है, फाइनली आप लोग ज्वाइन कर लेंगे। तो ये सारे मेरे पास इन्फॉर्मेशन थे और मैंने प्रयत्न किया आप सभी के बीच रखने का। और फिलहाल कल क्या होता है, चलिए कल का बहुत ज़्यादा वेट है आपको भी और मुझे भी। कल अगर कुछ नहीं होता है तो मैं इस पर बहुत कुछ करूँगा, ये आप लोग श्योर रहिए। और फाइनली Supplementary result वाले के लिए भी देखते हैं कल क्या होता है। तो इसी के साथ हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।